Hello everyone and welcome to the online classes. और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लोग बायोप्रोसेस सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तो बायोप्रोसेस सब्जेक्ट में मैं आप लोगों का फर्स्ट टॉपिक जो है कंप्लीट करा चुकी हूँ। सेकंड टॉपिक में जो हम लोग आए हैं उसका नाम है kinetics of microbial growth and death. तो यहाँ पर एक वर्ड आया है काइनेटिक्स, ठीक है, kinetics of microbial growth and death. अब बायोप्रोसेस जो सब्जेक्ट है, बायोप्रोसेस में हमने स्टार्ट किया था जब, तो बायोप्रोसेस का मतलब मैंने बताया था कि ये बायोकेमिकल एनर्जी, बायोकेमिकल प्रोसेस से ही ओरिजिनेटेड है। बायोलॉजिकल और केमिकल रिएक्शंस में जो प्रोसेस होती है उसे बायोप्रोसेस बोलते हैं, ये मैंने बताया था। हम लोगों ने सबसे प्राइम फोकस जो हमारा था किस चीज पे था बायोप्रोसेस में, फर्मेंटेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर, जिसमें हम लोगों ने अलग-अलग टाइप के फर्मेंटेशन टेक्नोलॉजी देखा, batch culture, continuous culture, semi continuous culture, fed batch culture, इस प्रकार के अलग-अलग कल्चर को हमने जाना, हमने समझा और हमने ये देखा कि हमारा जो फर्मेंटर होता है, जो बायोरिएक्टर होता है, उसके अंदर जो प्रोसेस होती है वो प्रोसेस क्या है। उसमें अल्टीमेटली एक चीज ही हो रही है कि उसमें जो आपके माइक्रोब्स हैं, मतलब जो सूक्ष्म जीव हैं, आपके जो सूक्ष्म जीव हैं वो संख्या में वृद्धि कर रहे हैं, ठीक है। सेल डिवीजन कर करके, सेल डिवीजन होगा तो क्या होगा, कोशिका विभाजन होगा तो फिर एक कोशिका से दो, दो से चार, चार से आठ, इस प्रकार से वो नंबर में अपने आप को बढ़ाएँगे। तो सेल डिवीजन जब होता है तो जो आपके सूक्ष्म जीव हैं, जो आपके माइक्रोब्स हैं, माइक्रोब्स के नंबर में क्या होगा, इंक्रीज बढ़ेगा, जितने आपने डाले थे उससे डबल हो जाएँगे, डबल से ट्रिपल, है ना, इंक्रीज हो रहा है। लेकिन एक टाइम के बाद वो क्या होता है, डिक्रीज भी होना चालू होता है, और जिसे हम लोग डेथ फेज भी बोलते हैं। मैंने आप लोगों को अलग-अलग फेजेस के बारे में भी पढ़ाया था फर्स्ट टॉपिक में ही, जिसमें आप लोग का lag phase, acceleration phase, log phase, stationary phase, death phase, अलग-अलग फेजेस हमने पढ़े थे फर्मेंटेशन टेक्नोलॉजी के अंदर, ठीक है, जिसमें अलग-अलग फेज में अलग-अलग चीजें होती हैं। तो microbial growth, kinetics of microbial growth and death से क्या तात्पर्य है? ये जो वर्ड है काइनेटिक्स, काइनेटिक्स का मतलब होता है दर। तो किस दर से आपके माइक्रोब्स जो हैं वो ग्रोथ कर रहे हैं और किस दर से आपके जो माइक्रोब हैं उनकी मृत्यु हो रही है, इनकी दरों के बारे में हमको क्या करना है, स्टडी करना है।
कि किस स्पीड से उन वो ग्रोथ कर रहे हैं, किस दर से वो आगे बढ़ रहे हैं, अपने आप को संख्या में बढ़ा रहे हैं, और किस दर से वो संख्या में कम हो रहे हैं, ग्रो डेथ हो रही है उनकी, मृत्यु दर और आपके ग्रोथ की दर, ठीक है, ये दोनों की दर को हम लोग स्टडी करने वाले हैं kinetics of microbial growth and and death के अंतर्गत, ठीक है। तो अल्टीमेटली हमारे लिए ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर बात की जाए kinetics of microbial growth and death के इंट्रोडक्शन की, तो microbial growth किसका परिणाम है, किसका रिजल्ट है? सेल डिवीजन का और साथ ही साथ सेल के साइज में चेंज होने का, क्योंकि सेल डिवीजन होगा तो सेल का साइज भी चेंज होगा, तो इन दोनों के परिणाम स्वरूप हमको क्या प्राप्त होता है, माइक्रोबियल का ग्रोथ प्राप्त होता है, माइक्रोब्स का ग्रोथ ग्रोथ प्राप्त होता है। सेल डिवीजन होगा और साइज में चेंज होगा तो माइक्रोब्स अपने आप नंबर में बढ़ेंगे और उनकी ग्रोथ होगी, तो वही आपकी क्या कहलाती है, microbial growth. अब ये जो ग्रोथ होती है उसमें बहुत सारी चीजें होती है, वैरायटी वैरायटी की, जैसे कि फिजिकल आपका ग्रोथ होगा, केमिकल ग्रोथ होगा, न्यूट्रिशनल कंडीशन में चेंजेस होंगे। तो growth is not about just की संख्या में बढ़ गए हैं और अपना संख्या बढ़ाने के बाद जो है अपनी डेंसिटी बढ़ा लिए, वही ग्रोथ नहीं है। ग्रोथ में फिजिकल वैरायटी भी है, केमिकल वैरायटी भी है और न्यूट्रिशनल कंडीशन की variety, physical condition, chemical condition और न्यूट्रिशनल कंडीशन में वैरायटीज आ जाती हैं अगर microbial growth होता है तो। Conversion of nutrients into biological compounds which are used for energy production and also for biosynthesis and product formation. और यही जो न्यूट्रिएंट्स रहते हैं, जैसे कि आपने नैम मीडिया जो बनाया, नैम मीडिया बनाने के बाद जब आप उसको उसमें जब अपने माइक्रोब्स डालते हैं उसके बाद इंक्यूबेशन के लिए रख देते थे आप 24 घंटे के लिए, ठीक है। तो उसके बाद दूसरे दिन आके देखते थे कॉलोनीज बहुत सारी बढ़ जाती थी। वो क्यों? क्योंकि आपने जो मीडिया डाला है, जिस मीडियम में अपने ग्रोथ, जिस मीडियम में ग्रोथ हुआ है आपका बैक्टीरिया का, वो मीडियम बहुत ही न्यूट्रिशनिस्ट है, बहुत ही ज्यादा न्यूट्रिएंट उसमें सारे हैं, बहुत सारे प्रचुर मात्रा में उसमें अच्छी चीजें हैं जो बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए बहुत आवश्यक होती है। तो इन्हीं न्यूट्रिएंट्स को बायोलॉजिकल कंपाउंड में कन्वर्ट करते हैं। कौन? आपके जो माइक्रोब्स हैं फर्मेंटर के अंदर भी इन्हीं न्यूट्रिएंट्स को यूज करके तो बायोलॉजिकल कंपाउंड बनाते हैं, वो कन्वर्ट कर देते हैं और जिसे वो एनर्जी प्रोडक्शन के लिए यूज करते हैं और साथ ही साथ प्रोडक्ट का फॉर्मेशन भी करते हैं।
ब्रेड बनाने की कंपनी में मैदे का यूज़ किया जा रहा है, मैदा तो कच्चा माल है, लेकिन आपका जो मेन मैदा जो है वो कच्चा माल होने के साथ साथ एक कल्चर मीडिया भी काम कर रहा है और आप उसके साथ बहुत सारी चीज़ें मेंटेन करके भी चल रहे हैं, पीएच मेंटेन कर रहे हैं, टेम्परेचर मेंटेन कर रहे हैं, प्रेशर मेंटेन कर रहे हैं। फिर आपने लाया अपना माइक्रोब्स, वो जो माइक्रोब है आपका न्यूट्री आपका जो मैदा है, मैदे को किस रूप में देखेगा, एक न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन के रूप में, एक न्यूट्रिएंट सोर्स के रूप में देखेगा, एक खाने के रूप में देखेगा और उसे वो बायोलॉजिकल कंपाउंड में तब्दील करेगा और साथ ही साथ उसी से ही वो क्या बनाएगा, प्रोडक्ट बनाएगा। उसको खा खरी तो वो एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं ना, एनर्जी एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे तो फिर प्रोडक्ट बनेगा। तो इस प्रकार से आपका जो microbial growth होता है वो बहुत डिपेंड करता है चीजों पर, न्यूट्रिएंट कैसा है उस पर, सेल डिवीजन पर, और साथ ही साथ सेल की साइज में अगर चेंज हो रहा है उस पर भी बहुत डिपेंड करता है। इसमें वैरायटी होती है, फिजिकल कंडीशन, केमिकल कंडीशन और न्यूट्रिशनल कंडीशन की वैरायटीज होती है। अब अगर माइक्रोबियल बैच ग्रोथ की अगर एक ग्राफ के रूप में बात की जाए तो सबसे पहले जो फेज होता है, हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, सबसे पहला जो फेज होता है वो होता है लैग फेज, जिसमें जस्ट स्टार्ट हो रहा था, इनिशियल लैग फेज बोलते हैं इसलिए स्टार्टिंग होता है जो प्रोसेस का, ठीक है। तो ये पहले लैग फेज, उसके बाद एक्सेलरेट होता है, स्पीड धीरे धीरे बढ़ती है और उसके बाद अच्छी खासी स्पीड जब बढ़ती है, जब अच्छी खासी मात्रा में आपके जो सेल है वो डिवाइड होना स्टार्ट कर देते हैं, तो वो आपका हो जाता है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ फेज या लॉग फेज। लॉग फेज मतलब एक्सपोनेंशियल फेज एक ही है, जिसमें अच्छी खासी ग्रोथ होती है, बहुत एकदम ज्यादा स्पीड में सेल्स जो है डिवाइड हो होके अपनी संख्या को बढ़ाते हैं इस पर्टिकुलर फेज में, लॉग फेज या फिर एक्सपोनेंशियल फेज बोलते हैं। उसके बाद एक टाइम के बाद जब न्यूट्रिएंट खत्म होना स्टार्ट हो जाता, खत्म स्टार्ट कर देता है, प्रोडक्ट बन के बन बनते जाएगा बनते जाएगा, तो फिर मैदा खत्म होते जाएगा, कच्चा मैदा खत्म, प्रोडक्ट बन गया, ब्रेड तैयार हो रहा है। तो धीरे धीरे आपके जो माइक्रोब्स हैं वो क्या होंगे, संख्या में कम होना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि उनको खाने के लिए चीज नहीं मिल रही, न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, तो वो मर जाएँगे। तो वो डी एक्सेलरेशन वाला फेज होता है। और उसके बाद आता है आपका डेथ फेज। इसलिए अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर जो है स्ट्रेट लाइन में जाने के बाद वो नीचे होना स्टार्ट हो गया है, क्योंकि यहाँ से उसका न्यूट्रिशन मिलना बंद हुआ, फिर भी थोड़ा थोड़ा काम कर रहा था, उसका न्यूट्रिशन पूरा खत्म, तो फिर वो धीरे धीरे नीचे आ गया। तो कुछ इस प्रकार से आपका एक microbial growth का एक कर्व बनाया गया है, एक ग्राफ के माध्यम से समझाया जा रहा है आप लोगों को, ताकि आप लोग समझ पाए कि कैसे होता है करके, ठीक है।
ग्रोथ के कौन कौन से फ़ेज़ होते हैं उसे देखते हैं। पहला तो जो सबसे पहला जो फ़ेज़ होता है microbial growth का, वो होता है आपका लैग फ़ेज़। लैग फ़ेज़ में क्या होता है कि सेल, आपने जो माइक्रोबियल सेल्स अगर 100 डाले हैं तो उसमें 100 के 100 ही रहेंगे, नंबर में चेंज नहीं होगा। सेल के नंबर वैसे के वैसे रहेंगे, जितना आपने सबसे पहले डाला था 100 की संख्या में अगर आपने डाला था तो 100 की संख्या में ही रहेंगे। कौन? आपके जो माइक्रोब्स हैं वो सेल नंबर चेंज नहीं होगा, उसमें इंक्रीज नहीं होगा। ठीक है, इसमें क्या होता है ना कि हम सेल को अडेप्ट करते हैं कि इस माहौल में आपको रहना है, इस इन्वायरमेंट में आपको रहना है। जैसे आप भी किसी, आप घर में रह रहे हैं, घर से अचानक हॉस्टल में शिफ्ट हुए तो हॉस्टल के वातावरण में आपको ढलने के लिए टाइम लगता है कि आपको इतने बजे उठना है, इतने बजे वॉशरूम जाना है, इतने बजे खाना मिलेगा, इतने बजे तैयार होके कॉलेज निकलना है या स्कूल निकलना है, तो जो भी। तो आप कभी भी जाते हैं किसी दूसरी जगह रहने के लिए, आपको दूसरे अचानक से दूसरे वातावरण में ढलना हो तो आपको पहले अपने आप को प्रिपेयर करना होता है कि हाँ अब से मुझे इतने बजे उठना है, अब से मुझे इतने बजे तक नाश्ता कर लेना है। तो ये चीजें हैं जो बहुत मैटर करती हैं, बहुत ज्यादा ध्यान देनी होती है। तो वही चीज लैग फ़ेज़ में होता है। लैग फ़ेज़ में क्या होता है कि एडेप्टेशन होता है, जो आपके माइक्रोबियल सेल्स हैं, जो माइक्रोब्स हैं, जो सूक्ष्म जीव हैं, उन वो नए नए इन्वायरमेंट में आते हैं, वो उनको आप निकाल के डायरेक्ट आप बायोरिएक्टर के अंदर डाल दिए हो, जहाँ पर का पीएच इतना है, टेम्परेचर इतना है, प्रेशर इतना है, तो उस हिसाब से वो अपने आप को पहले ढालते हैं लैग फ़ेज़ में। इसमें सेल संख्या में वृद्धि नहीं होगी, सेल नंबर्स इंक्रीज नहीं होंगे, इसमें अडेप्ट होंगे सेल्स जो हैं अपने आप को अडेप्ट करेंगे न्यू एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग। ठीक है, इसमें सेल की संख्या तो बढ़ती नहीं है, इंक्रीज नहीं होती है, लेकिन इसमें सेल का मास जरूर इंक्रीज होता है। सेल का जो आणविक भार है या मास है वो इंक्रीज होता है। मल्टीपल लैग फेजेस में sometime be observed more than one carbon sources. यहाँ पर एक और चीज है कि लैग फ़ेज़ कितने देर तक रहेगा, कितने देर तक आप, आपके माइक्रोब को टाइम लगेगा अडेप्ट होने में, ये डिपेंड करता है बहुत चीजों पर कि आपने कौन सा वाला कल्चर कर रहे हो, बैच कल्चर कर रहे हो, कंटिन्यूअस कल्चर कर रहे हो, फेड बैच कर रहे हो, इस पे भी डिपेंड करता है और साथ ही साथ आपके माइक्रोब के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका माइक्रोब कैसा है, किस प्रकार का आपने सूक्ष्म जीव लिया है जो इस प्रकार के माहौल में अच्छे से काम कर सकता है, इस प्रकार के वातावरण में अच्छे से काम कर सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि लैग फ़ेज़ कितना देर तक रहेगा और कई बार मल्टीपल टाइम लैग फ़ेज़ रहता भी है। आप लोग के जो माइक्रोब है वो अडेप्ट नहीं हो पाते हैं, टाइम लगता है उनको, तो उससे डिपेंड करता है लैग फ़ेज़। लैग फ़ेज़ में यही बताया जा रहा है कि आपके कार्बन सोर्स के साथ साथ आपके माइक्रोब्स मतलब सूक्ष्म जीवों के ऊपर भी निर्भर करता है कि लैग फ़ेज़ कितने देर तक रहेगा या फिर एक होगा या फिर मल्टीपल होगा, ये चीज भी बहुत मैटर करता है।
ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है आपका length of the lag phase. लंबाई मतलब एक फ़ेज़ खत्म होता है तो दूसरा फ़ेज़ चालू होता है, ये तो हम सब पढ़ चुके हैं पहले भी। आप लोगों का जो फ़र्स्ट टॉपिक था उसमें भी लैग फ़ेज़ हो गया, फिर उसके बाद आपका एक्सेलरेशन फ़ेज़ आएगा। तो एक फ़ेज़ जो है वो कितना लंबा चलेगा ये भी बहुत डिपेंड कर, ये बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है आपके माइक्रोबियल स्पीशीज पर कि आपने कौन सी प्रजाति का माइक्रोब जो है वो लिया है, कि वो जल्दी से ढल सकता है कि नहीं किसी भी वातावरण में, या फिर वो बहुत सेंसिटिव है, टाइम लगता है। और साथ ही साथ आपकी मीडिया की कंडीशन पे भी, जो आपने रॉ मटेरियल प्रोवाइड किया है उस पर भी, और जो आपने अलग से मीडिया बनाया है ग्रोथ के लिए आपके माइक्रोब्स के, उस पर भी डिपेंड करता है कि मीडिया की कंडीशन कैसी है, उसमें किस प्रकार के न्यूट्रिशन डाले गए हैं, जो वो न्यूट्रिशन डाले गए हैं क्या वो सही है आपके माइक्रोब के लिए, या कोई ऐसा चीज है जो रोक रहा है ग्रोथ को, इन सब चीजों का ध्यान देना रहता है। तो मीडिया प्लस आपके माइक्रोबियल स्पीशीज, इस पर भी डिपेंड करता है आपका लैग फ़ेज़, मतलब सबसे पहला फ़ेज़ जिसमें स्टार्ट होता है, और स्टार्ट होने से पहले अपने आप को सबसे पहले माइक्रोब्स को ढालना होता है उस वातावरण में, ठीक है। लैग फ़ेज़ के बाद एक्सेलरेशन फ़ेज़ आता है, लेकिन यहाँ पर हम लोग मेजर मेजर फेजेस को ही डिस्कस बात करेंगे, डिस्कस करेंगे, क्योंकि लास्ट प्रीवियस क्लास में हम लोग पढ़ चुके हैं इन सब चीजों के बारे में, ठीक है। अब आया आपका लॉग फ़ेज़। अब लॉग फ़ेज़ में क्या होगा कि एकदम ज्यादा स्पीड में एकदम खटाखट आपके जो माइक्रोबियल सेल्स हैं, जो ग्रोथ हो रही हैं, वो एकदम से बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि इसमें सेल डिवीज़न बहुत हाई होता है, हायर रेट से आपका ग्रोथ होता है आपके सेल्स का, जिसमें वो जल्दी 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 सेल डिवीज़न करते हैं और नए सेल्स बनाते हैं। सेल डिवीज़न करेंगे, नए सेल्स बनाएँगे, तो ग्रोथ भी बढ़ रही है, ग्रोथ भी हो रही है, संख्या में भी बढ़ रहे हैं और मास में भी बढ़ रहे हैं, सेल मास भी बढ़ रहा है, सेल नंबर भी बढ़ रहा है टाइम के साथ साथ। इसलिए इसे हम एक्सपोनेंशियल फ़ेज़ भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें ग्रोथ रेट बहुत हाइयर होती है, इसलिए हम इसे एक्सपोनेंशियल फ़ेज़ भी बोलते हैं। एग्ज़ाम में अगर एक्सपोनेंशियल फ़ेज़ नाम से आता है तो समझ जाना कि ये लॉग फ़ेज़ ही है, क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में ग्रोथ होती है, हाइयर रेट होता है, ग्रोथ की रेट बहुत ज्यादा हाई होती है, और साथ ही साथ जो है इसमें सेल के नंबर भी इंक्रीज होते हैं और साथ ही साथ सेल का मास भी इंक्रीज होता है, ठीक है। Period of balanced growth in which all the components of a cell grow at the same rate. जो बैलेंस्ड ग्रोथ होता है, इसमें लॉग फ़ेज़ में एक समय ऐसा आता है जब बैलेंस्ड ग्रोथ रहता है। बैलेंस्ड ग्रोथ मतलब क्या होता है, जिसमें आपके जो कंपोनेंट्स हैं, जो ग्रो करवाने के लिए जो कंपोनेंट्स हैं, मतलब जो मीडिया मीडिया के अंदर के जितने भी पार्ट्स हैं, जो कंपोनेंट है, वो भी आपके ग्रो करेंगे सेम दर से, जिस दर से आपका जो आपका माइक्रोब्स हैं वो ग्रो कर रहा है, जिससे ये बैलेंस बना रहता है। बैलेंस बनाने का मतलब ये है कि आपका टाइम टू टाइम आपको मीडिया का भी ध्यान रखना है, मीडिया सही मात्रा में है कि नहीं, कच्चे मटेरियल का सप्लाई अच्छे से हो रहा है कि नहीं, और साथ ही साथ जैसे जैसे कच्चे मटेरियल का अच्छा सप्लाई भी होगा तो अच्छी ग्रोथ भी होगी। तो ये बैलेंस्ड ग्रोथ चलता रहता है। बैलेंस रखा है आपने कि न्यूट्रिशन भी अच्छा प्रोवाइड करते रहेंगे और ग्रोथ भी अच्छा होते रहेगा, तो ये दोनों बैलेंस में चल रहे हैं अभी, ठीक है। The exponential growth rate is the first order reaction. ये जो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ रेट होता है ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होता है। The rate of the biomass is correlated with the specific growth rate and the biomass concentration और सेल नंबर। इसमें ये बताया गया है कि जो बायोमास है उसका जो है कोरिलेशन जो है is correlated with the specific growth rate. जो आपका आणविक भार है उसका बहुत हद तक, अ, जो है संबंध होता है आपके ग्रोथ रेट से। एंड द बायोमास कंसंट्रेशन और सेल नंबर, और साथ ही साथ बायोमास का कंसंट्रेशन और सेल नंबर के बीच संबंध होता है, एक अच्छा कोरिलेशन होता है। जैसे dx by dt equals to mu x, यहाँ पर dt क्या है आपका टाइम में चेंज होना, और dx क्या है आपके बायोमास में चेंज होना, और म्यू क्या है आपका ग्रोथ का रेट, जो microbial growth का एक्चुअल रेट है। ये एक फॉर्मूला दिया हुआ है dx upon dt equals to mu x. Integration of equation between the limits x naught at the time t equals to theta, theta and t equals to 0 and x at same at some time gives. ये वाला जो टर्म बताया गया है इसको मैं बाद में समझाऊँगी, मैथ्स वाले टर्म से। Exponential phase is followed by deceleration phase. अब ये जो एक्सपोनेंशियल फेज है, मतलब जो लॉग फेज है, जिसमें एकदम से जो है आप लोगों की जो ग्रोथ है वो बढ़ने लगी, लगातार ग्रोथ होने लगी, बढ़ने लगी, सेल की संख्या बढ़ने लगी, सेल का मास बढ़ने लगा, तो साथ में आपका प्रोडक्ट भी अच्छे से बन रहा है, ठीक है। तो एक्सपोनेंशियल फेज जो है वो उसमें अच्छी खासी ग्रोथ है। इसके बाद जो डी एक्सेलरेशन फेज आती है उसमें अनबैलेंस्ड ग्रोथ हो जाता है, बैलेंस नहीं है, संतुलन बिगड़ जाता है। क्यों? क्योंकि डी एक्सेलरेशन क्यों हो रहा है? मीडिया खत्म होते जा रहा है, आपका कच्चा माल खत्म होते जा रहा है, खाने वाले बढ़ रहे हैं, ठीक है, खाने वाले बढ़ रहे हैं मतलब प्रोडक्ट, अ, जो आपका जितने माइक्रोब्स हैं वो जितने हैं उनको जितनी ज्यादा आवश्यकता है आपके न्यूट्रिशन की, आपके कच्चे माल की, कच्चा माल खत्म होते जा रहा है लेकिन बैक्टीरिया उतने ही है, तो बैक्टीरिया क्या हो गए, धीरे धीरे मरना स्टार्ट कर देंगे क्योंकि उनको खाना नहीं मिल रहा है, न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है। तो डी एक्सेलरेशन फेज चालू हो रहा है। जैसे आप एक्सीलेटर करते देते हैं तो गाड़ी आगे बढ़ती है, लेकिन एक्सीलेटर डी एक्सेलरेट करते हैं तो एक्सीलेटर कम करते हैं तो गाड़ी की स्पीड कम होती है ना, वही स्थिति यहाँ पर निर्मित हो रही है डी एक्सेलरेशन फेज में, इसलिए संतुलन बिगड़ रहा है, अनबैलेंस्ड ग्रोथ हो रही है। In this phase, the growth is, uh, deaccelerated due to either depletion of one or more essential nutrient or the accumulation of toxic by product of growth. दो तरीके से, दो रीजन की वजह से डी एक्सेलरेशन फेज होता है। एक तो न्यूट्रिएंट का खत्म होना, मतलब आपके न्यूट्रिएंट मीडिया का खत्म होना, या तो फिर आपके टॉक्सिक प्रोडक्ट का ग्रोथ हो जाना, जहरीला कोई पदार्थ है उसका बनना, वहां पर अचानक से आ जाना। तो मोस्ट ऑफ द, अगर सब चीजें ठीक हो रही तो जाहिर सी बात है उसमें न्यूट्रिएंट कम होगा, तभी ये डी एक्सेलरेशन फेज चालू हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका डी एक्सेलरेशन फेज हुआ। उसके बाद आता है आपका स्टेशनरी फेज। स्टेशनरी फेज क्या है देखते हैं। ये हम लोग kinetics, kinetics of microbial growth देख रहे हैं ना। microbial growth में अगर काइनेटिक्स हो रही है, microbial growth की रेट समझ रहे हैं हम लोग अभी। इसके बाद आया है आपका stationary phase, lag phase, log phase, log phase के बाद D acceleration phase, D acceleration phase के बाद आया आपका stationary phase. It starts when the net growth rate is zero. उसके बाद स्टेशनरी फेज में होता क्या है, it starts when the net growth rate is zero. Stationary phase आने पे क्या होता है, स्ट्रेट लाइन में आपका एक जो ग्राफ है वो स्ट्रेट लाइन में चले जाता है, क्योंकि ग्रोथ रेट एकदम से जीरो चले जाती है। तो जितनी ग्रोथ रेट थी उतना ही आपका डेथ रेट भी रहेगा। तो growth rate is equal to death rate. Even though the, uh, even though the, uh, net growth rate is zero during the stationary phase, cells are metabolically active and produce secondary metabolites. अब ये जो, uh, आप लोगों का स्टेशनरी फेज है, इसमें आप लोग का ग्रोथ रेट जो है वो जीरो चले गया है, लेकिन सेल्स अभी भी एक्टिव हैं, जो ग्रोथ है वो रुक गई है, ग्रोथ नहीं होगी अब आगे और नहीं बनेंगे नए नए सेल्स, सेल डिवीजन की प्रोसेस खत्म हो गई, लेकिन जो सेल्स ऑलरेडी हैं वो अभी भी मेटाबॉलिकली एक्टिव हैं, उपापचय की क्रिया अभी भी वो कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन वो एक्टिव हैं, बस नंबर ने बढ़ना बंद हो गया है उनका, ठीक है। तो इस स्थिति में अगर ग्रोथ रेट जीरो हो जाती है बट फिर भी कुछ जो आपके सेल्स हैं वो मेटाबॉलिकली एक्टिव रहते हैं, तो वो प्लांट, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स बनाते हैं। सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स और बहुत सारी चीजों में काम आते हैं।
तो यहाँ पर आपका ग्रोथ रेट वाला जो था, मतलब जो ग्रोथ का रेट है, जो kinectics है, जो दर है, उसको हमने समझ लिया। अब हम डेथ रेट को देखेंगे, ठीक है। अब डेथ रेट क्या है, डेथ फेज क्या है, सॉरी सॉरी एक मिनट, डेथ रेट नहीं आया अभी। स्टेशनरी फेज के बाद डेथ फेज आता है, नेक्स्ट फेज। डेथ फेज में क्या होता है, जो सेल्स जितने भी आपके मल्टीप्लाई करते करे थे वो सेल्स अब क्या हो जाएँगे, मरना स्टार्ट कर देंगे। तो number of cells multiplying is equal to number of cells dying. जितने सेल संख्या में बढ़े थे वो मरना स्टार्ट कर देंगे। क्यों? क्योंकि उनके पास न्यूट्रिएंट नहीं बचा, ग्रोथ रेट भी जीरो हो गई, तो चीजें वहीं की वहीं स्टॉप हो गई, तो आपका नंबर सेल्स जो है वो डाई होना स्टार्ट हो जाएँगे, मरना स्टार्ट कर देंगे। Kinetics ऑफ डेथ फेज, अगर यहाँ पर से स्टार्ट हो रहा है हमारा kinetics of death phase, death phase की दर। सेल डेथ जो होता है, सेल डेथ, ये फर्स्ट ऑर्डर प्रोसेस होती है। इसमें R D is equal to K D N, where जहाँ पर आर डी का मतलब होता है rate of cell, cell death, cell death की दर, और एन का मतलब होता है नंबर ऑफ वायबल सेल्स, जितने जी-, जीवित अवस्था में जितने सेल्स हैं उनको हम एन से डिनोट करते हैं। के मतलब स्पेसिफिक डेथ कांस्टेंट एंड कांस्टेंट के रूप में हम के को ले रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, ठीक है, जो अनचेंजेबल है। In closed system rate of cell death is equal to the rate of decrease in cell number. अगर क्लोज्ड सिस्टम के अंदर आप ये पूरी प्रोसेस कर रहे हैं तो वहाँ पर सेल डेथ की जो दर है, उसकी जो दर है सेल नंबर में डिक्रीज के इक्वल हो जाती है। अब जो ऊपर जो इक्वेशन दिया गया है वो कैसे हो जाएगा, R D equal to D N upon D T is equal to K D N. तो ये के डी एन जो हमको मिला है वो D N upon D T को सॉल्व करके मिला है, और ये जो के डी है वो कांस्टेंट है एक प्रकार का। किस प्रकार का कांस्टेंट है? डेथ कांस्टेंट, जिसका फॉर्मूला क्या है, K D is constant, N is equal to N zero, N zero, N मतलब होता है वाइबल सेल्स के टोटल नंबर। तो इस प्रकार से आपका पूरा प्रोसेस जो है डेथ फेज में एक्चुअल में समझा जाए तो डेथ फेज में क्या हो रहा है, हमारे जो सेल्स थे उनमें अब ग्रोथ होना बंद हो गया है, तो ग्रोथ होना बंद हो गया है, आपका कच्चा माल भी खत्म हो गया, तो जाहिर सी बात है कि नया आपका नहीं बनेगा सेल्स। जो सेल्स लगातार डिवाइड हो के अपनी संख्या को बढ़ा रहे थे वो बंद हो गया वो होना, इसलिए वो मरना स्टार्ट कर दिए, जितने हैं भी वो मरना स्टार्ट हो गए। क्यों? क्योंकि न्यूट्रिएंट नहीं मिल रहा है, तो डेथ फेज चालू हो गया। और डेथ की kinectics भी किस पर डिपेंड करती है कि कैसा मीडिया डाला था, कितने देर तक चला, कितने जीवित कोशिकाएँ हैं, इस पर निर्भर करता है आपका डेथ फेज।
Effect of substrate concentration in batch culture, यहाँ पर कुछ चीजें दी हुई हैं, लेकिन इसको मैं कल जब ब्लैक बोर्ड में क्लास लूँगी तब मैं बताऊँगी, क्योंकि अभी आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं इसको लेकर। तो कुछ इस प्रकार से आप लोगों का यहाँ पर डेथ फेज और kinetics ऑफ डेथ फेज के बारे में मैंने आप लोग को बताया। इसके जो फॉर्मूलाज हैं, जो मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है, इसको हम लोग कल की क्लास में अच्छे से करेंगे, क्योंकि मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट को बताने के लिए मुझे आप लोग को पहले सिखाना पड़ेगा कि कैसे कैसे क्या क्या होता है, उसके बाद ही मैं बता पाऊँगी। ठीक है, तो आज की क्लास मैं यहीं पर खत्म कर रही हूँ और I hope आप लोगों को सब अच्छे से क्लियर हुआ होगा।